दनबाज दिले के गुविन्द पुरंचोल में एक पर फिर सरकारे जमीन पर कबजा को लेकर भी वादन गहरा गया। इस बार मामला गोईद्न पुरंचल के हटीयाडी गाउं से है जोहां सरकारी जमीन पर कबजा को लेकर दो पक्चों में बिवाद देखने को मिला मामली में प्रतम पक्चों का कहना है कि हटीयाडी मौजा नंबर 52 खाता नंबर 48 सरकारी खाते हैं जो 1932 हुकुम नामा के तहट सरकार की अनुरूप हम लोगों को दकल कबजा दिया गया है लेकिन ठाकुर मैं तो जो कांकों के रहने वाले हैं जो की जबरन हम लोगों की जमीन पर कबजा कर भवन निन्मान कारे कर रहे हैं प्रशासने करोक थाम के बावजूद भी निरंतर का रिच्वल रहा है हम लोगों ने DC, SDM, CEO, थानवरभारी को भी लिखी ताविदन दिया है लेकिन इसकी जुआच प्रकिरिया अब तक नहीं हुई है महिँ प्रशासन से गुहार लगाई जारी है कि इसकी जुआच करे और दोनों पक्छों में बिवाद को सुलजाया जाए महिदीतिय पक्छो ठाकुर महतों का कहना है कि मेरा कागजात पुर्णरूप से सही है बिवाग इसकी जुआच कर सकते है प्रशासन का कार्य है कि इस बिवाद को जुलद निप्टाए और कास्मिक ताकि कोई अकास्मिक घटना ना घटे और वर्सु से चुल रहे दोनों पक्छों में बिवाद खत्म किया जा सके देखिए हम हडियाडी के रहने वाला हूं मेरा नाम लोकनात मतो है थाना बरवड़ा है जिला धनवात पोस्ट ओपिस कल्यानपूर है मेरा घर का बगल में जो कि हम लोग का पूरवाज का है 1932 का हुकुम नमा बना हुआ है उसी के अंतरगत में मेरा मकान बन रहा है जो कि मकान बना रहा है ठाकुर महतो स्वर्य पिता रभू महतो जबरन से बना रहा है जो कि वह बिहार सरकार गिरावाद जगह है गोचर में है जो साथ एकड़ है उसी के अंतरगत में मेरा जो मकान बन रहा है उसी का जाज किया जाए वो जाज करने के बाद जो निरने मिलेगा वही काम करेज़ाएं मांग मतलब क्या करते हैं सरकारी जमीन खोड़ा जाएं जो जो कर दिया वहा है मैरा माच धर चंण कर अदिका रहनेवाला हूं बना रहा है जजबर्म घर बना Baldido कई उ के एतार पर थती संग talent कर दो देंबे रियोक है कि आपाले ठीकद आ ठीक की आइसा के तो उन फ्हों छाव हो बंदबस उन्हें से 32 साल में बंदबस किया है और 66 मिल किया है करवानान मातों को प्रक्ष है उनके करना है कि हमारा आनाबाद विहार सरकार की जमीन है साथ एकड़ जमीन पर आप जो है कि अवे कभ्या कर उसको घर बनाने के काम कर रहें और पास सरकार के तरफ से खत्यान दिया गया है अगतियान के दरफ से हम काम करें और दूसरे की आप से यह पूसने चाहिए कि उन्होंने बहुत जग आवेदन दिया तो उसके उसको जाच हुई जाच कुछ लिए वक उसको उसको पहजारों आवेदन देश्रम को कोई फरक नहीं कोड़ता है कि आपके जमीन पर विवाज चल रहा है विवाज ने जुटे आरोप लगा रहा है तो सब हो जाएगा जब मेरा खत्यान मिल गया है तो सब होगा सब कि आपकुर साब हाँ मामला यह कि साथ एकड़ जमीन जो हमारे प्रवज ने रखा गया है हड़ी आड़ी मोजा में मोजा नंबर बावन खाता नंबर 48 पलोड नंबर हो जो है 1 इचो सब्सक्राइड आफलोड आप्लोड है हाइव 데्राबाद खाते की जमीन है हमने अंचल अधिकारी को भी दिये हैं, कोपी और SDO को भी दिये हैं, लेकिन SDO भी ओडर में लिख दिये हैं, कि यह वेराबाद खाते की जमिन है, यह STO के अंचल के अधिकारी के तहट पर वो अपना फैसलाद दे सकते हैं, और थाना, अभी क्या मामला है हुआ तो, अभी घ हैं, कह हैं हुए भाले वाले हैं, यह मामा घर मेरा रहा हैं, कहा को कत्राज थना कि, अंचल भी घूरें और थाना भी गि Village जनकारी दिये हैं सरफन नहीं कि लेकिन को और को सुन वानना भाल भिडना भाल भर बना रहा है जिसका जिस्तना दखल है आया है पंजीटू में उनको मिलना चाहिए नपाल महतो का आया है और गहां का दुचार आदमी को आया है लेकिन ठाकुर मतो और भागी मातान का एक डिसमिल भी जमीन नहीं आया है पंजीटू में मेरा नाम है स्रवानन्द महतो ग्राम हडियाडी ओस्कल्यान पूर्थ हाना बरवड़ा जिलादानवाज हारकंड